हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं अनूप चौधरी आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ आपके अपने ऑनलाइन मंच Quality Education पर। प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब बहुत अच्छे होंगे और पढ़ने में काफ़ी आनंद भी आ रहा होगा। मैं पुनः हाजिर हूँ आपके साथ उसी कंटेंट को लेकर के जो हमारा चल रहा था प्रीवियस लेक्चर में। का नाम है ms office. और उस ms office में प्रीवियस लेक्चर में जो हम बात कर रहे थे वो बात कर रहे थे होम टैब को लेकर के। किसको लेकर बात कर रहे थे हम लोग? होम टैब को लेकर के बात कर रहे थे। आज भी बात वहीं जारी रहेगी, इसी होम टैब के ऊपर ही। इसी होम टैब के ऊपर ही हमारी सारी बातें होने वाली हैं आज भी। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक ज़रूरी सूचना दे देता हूं, उसे आप ध्यान से सुन लीजिए। Quality Education पर वर्तमान में आप एलडीसी, सीईटी, पशु परिचर या अन्य किसी एग्जाम, आरएस, अन्य कोई भी एग्जाम का यदि आप कोर्स, टेस्ट सीरीज कुछ भी परचेज करते हैं तो आपको टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। क्या मिलेगा आपको? टेन परसेंट डिस्काउंट मिलेगा। इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको ए एस टेन कोड आपको अप्लाई करना होगा। जब आप कोर्स परचेज करें तब आपको ए एस टेन, ए एस दस कोड अप्लाई करना है। जैसे ही आप ये अप्लाई करोगे आपको दस परसेंट डिस्काउंट सीधा-सीधा मिल जाएगा Quality Education के प्रत्येक कोर्स टेस्ट सीरीज के ऊपर। तो आप ये अप्लाई करना ना भूलें, कोड याद रखें, ठीक है, ए एस टेन मेरे नाम से ही है तो आप इसे याद रख सकते हैं आसानी से। ऐसे भी तो आप जरूर परचेज करें, ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल है क्योंकि आपको फाइनेंशियली भी बचत करता है और वहाँ आपको बहुत सारी ज्ञान की बातें और भी देखने को मिल जाएंगी। चलिए स्टार्ट करते हैं अब हम अपनी बातें। हमारे पास में यहाँ पर जैसे ही हमने देखा होम टैब के अंदर बात कर रहे थे, देखो भाई इन टैब की वैल्यू हम इसलिए नहीं करेंगे कि ये जो टैब हमारे पास हम जहां यहाँ पढ़ रहे हैं वो हमारे पास ब्लॉक है, कौन सा? फॉन्ट ब्लॉक। कौन से ब्लॉक की बात कर रहे हैं अभी हम? फॉन्ट ब्लॉक की बातें कर रहे हैं। अब ये जो चल रहा है हमारे पास में कौन सा चल रहा है यहाँ पर? फॉन्ट ब्लॉक। तो यहाँ हम देखें तो ये जो चल रहा है वो होम टैब की हमारे पास बातें हो रही हैं। टैब कौन सी हमारे पास में? होम टैब, और होम टैब में बातें हो रही हैं।
ये हमारे पास टैब कौन सा, वो तो मैंने लिख दिया, ठीक है। और आपके पास ब्लॉक कौन सा है भाई? फॉन्ट ब्लॉक, क्योंकि हमने क्लिपबोर्ड ब्लॉक की बात कर ली थी कब? प्रीवियस लेक्चर के अंदर। आज बातें शुरू करेंगे किसको लेकर के? फॉन्ट ब्लॉक। तो फॉन्ट ब्लॉक से संबंधित इस प्रकार जब आप Word, EXCEL, Power Point कुछ खोलते हैं, Word खोलते हैं, तो आपको इस प्रकार का फॉन्ट ब्लॉक नजर आता है। जब आप एम एस Word को ओपन करेंगे तो इस प्रकार का फॉन्ट ब्लॉक नजर आएगा। कुछ दिखाई दे रहा होगा आपको, मान लीजिए ये कैलिब्री बॉडी है, ये 11 क्या है, ये इधर से ए क्या हो रहा है भाई, ये ए ए लिख रहे हैं, ये बी आई यू ए भी कट रहा है, एक्स यहाँ पर एक्स टू लिखा हुआ है, एक्स स्क्वायर लिखा हुआ है, कुछ इस तरह की चीजें जो है आपके सामने आपको देखने को मिल रही हैं। तो हम इन्हीं चीजों पर थोड़ी-थोड़ी चर्चाएँ भी करेंगे और इन पर थोड़ी बातें भी करेंगे भाई, ठीक है। तो हम सबसे पहले यहाँ हम जो चर्चा करने जा रहे हैं वो स्टार्ट करते हैं कि इस कैलिब्री बॉडी से, कि कैलिब्री बॉडी क्या है। तो कैलिब्री बॉडी जो है हमारे पास में ये है एक फॉन्ट फेस। क्या कहलाता है ये? फॉन्ट फेस। तो थोड़ी चर्चाएँ करते हैं पहले हम फॉन्ट फेस को लेकर के कि फॉन्ट फेस क्या होगा। तो प्यारे बच्चों, फॉन्ट फेस की बात करते हैं तो देखो फॉन्ट फेस से हमारा तात्पर्य है कि हमारा फॉन्ट कैसा दिखाई देता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैंने कहा एक क्लास में 100 बच्चे पढ़ते हैं, कितने? 100। तो एक सवाल आपसे ये आता है, क्या सभी 100 बच्चों की राइटिंग एक समान हो सकती है क्या? तो आपका उत्तर निश्चित तौर पर यह होगा कि नहीं सर, सभी बच्चों की एक समान राइटिंग नहीं हो सकती। मैं कहूँगा आपको क्या डिफरेंस नजर आ रहा है, तो आप मुझे कहेंगे <coughs> सॉरी, तो आप मुझे कहेंगे कि सर सभी बच्चों का जो फॉन्टों को बनाने का, जो शब्द को या Word को या अल्फाबेट्स या लेटर को जो बनाने का तरीका है वो सबका भिन्न है, सबका डिफरेंट है, सबका अलग-अलग है। ऐसा नहीं है कि सभी का फॉन्ट बनाने का तरीका एक समान है, एक समान बिल्कुल भी नहीं है, सबका फॉन्ट अलग-अलग तरह से बन लिखा जाएगा। अब वो फॉन्ट जो लिखा जा रहा है वह फॉन्ट किस प्रकार का है, उसको क्या नाम दिया गया है, यही फॉन्ट फेस होता है। अब हमारे पास में Word में यहाँ पर हमें बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं कि हम कोई सा भी फॉन्ट चूज कर सकते हैं, जैसे कि टाइम्स न्यू रोमन चूज कर सकते हैं, देवनागरी चूज कर सकते हैं, वेदांत चूज कर सकते हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हमारे पास क्या होते हैं यहाँ पर फॉन्ट फेस होता है। तो सबसे पहले हमने फॉन्ट फेस के बारे में बात शुरू करते हैं। तो हम लिखते हैं कि टेक्स्ट में टेक्स्ट में फॉन्ट किस तरह किस तरह दिखाई देता है, टेक्स्ट में फॉन्ट किस तरह दिखाई देता है, फॉन्ट फेस होता है। फॉन्ट फेस फॉन्ट फेस होता है। चलिए इतनी सी बात समझ में आई। अगर हम बात करें कि इसकी शॉर्टकट की क्या रहेगी, तो इसकी शॉर्टकट की हमारे पास आती है control plus shift plus F. Shortcut की बनती है control plus shift plus F. यही इसकी क्या है हमारे पास में शॉर्टकट की हमें दिखाई देती है। किसकी भैया? फॉन्ट फेस की। याद रखने वाली बात है आपको, शॉर्टकट की याद रहनी चाहिए। अब एग्जामिनर हमसे इसमें सवाल क्या पूछता है, शॉर्टकट की पूछ सकता है, और हमसे पूछता है यहाँ पर एक सवाल कि हमारा जो फॉन्ट फेस है एम एस Word में बाय डिफॉल्ट फॉन्ट फेस क्या होता है। तो मैं आपको तब दिखाऊंगा, लिख देता हूं यहां पर एम एस Word में by default, by default font face, M S Word में by default font face Calibri body होता है। कैलिब्री बॉडी, कैलिब्री बॉडी होता है भाई। क्या होता है? कैलिब्री बॉडी होता है। चलिए देखते हैं एक बार। अभी अभी हमने देखा यहां पर, देखो मैंने आपको बताया था ये क्या लिख रहा है, क्लियर दिखाई दे रहा होगा, कैलिब्री बॉडी। एम एस Word में बाय डिफॉल्ट जो फॉन्ट फेस होता है, बाय डिफॉल्ट से मेरा तात्पर्य है कि कंपनी द्वारा जो आपको यहां पर फॉन्ट मिला है वो कौन सा मिला है। मतलब microsoft office में आपको जैसे आपने ओपन किया Word, तो आप जैसे ही टाइपिंग करते हो तो जो टाइप हो रहा है डेटा वो किस टाइप का डेटा, मतलब कैसा वो फॉन्ट है, तो वो फॉन्ट हमारे पास रहेगा कौन सा, कैलिब्री। क्या मेरी बात आप समझ पाए? उम्मीद करता हूं आपको बात समझ आई होगी। यहां अगर हम देखते हैं वापस से आगे, ये बात तो थी किसकी, Word की बात थी। अगर यही बात कहां की जाए, EXCEL में यदि यही बात की जाए तो हम लिखते हैं EXCEL का by default font face, Excel का by default, By default font face, font face Excel का बाय डिफॉल्ट फॉन्ट फेस होता है कौन सा? कैलिब्री। कौन सा होता है भाई? कैलिब्री होता है। EXCEL का बाय डिफॉल्ट फॉन्ट फेस जो होता है वो हमारे पास कौन सा होता है भाई? कैलिब्री होता है। बात करें भाई हमारे पास Power Point का by default font face, power point का by default, by default font face, तो ये हमारे पास में होता है कैलिब्री लाइट। कौन सा होता है भाई? कैलिब्री लाइट होता है भाई। तो यहाँ हमारे पास में ये तीनों के तीनों मैंने आपको बता दिए, तो यहाँ Word का भी क्लियर हो गया आपका, EXCEL का भी क्लियर हो गया और Power Point का। चलिए मैं आपको थोड़ा सा इसका प्रैक्टिकल भी दिखा देता हूँ भाई। अगर हमने कहा, अगर अपन एम एस Word ओपन कर लेते हैं तो हमारे पास में जैसे ही हमने Word ओपन किया, देखो मैंने आपके सामने Word ओपन कर रहा हूँ, तो यहाँ हमने जैसे ही Word ओपन किया तो आप देख पाएंगे यहाँ पर, ठीक है, आप देख पाएंगे यहाँ पर कि ये मैंने फॉन्ट फेस खोला है, तो देखो इतने सारे निकल के यहाँ पर आ गए भाई। कैलिब्री लाइट आ गया, कैलिब्री बॉडी आ गया, मंगल आ गया, मंगली आ गया, अराइवल। तो आप जिस टाइप में भी यहाँ पर फॉन्ट को चूज करेंगे ना तो फॉन्ट उसी टाइप का यहाँ पर हो जाता है। तो ये हमारे पास में सबसे बड़ी बात है, ठीक है। और ये कैलिब्री लाइट जो यहाँ मैंने लिखा है, ये वाला जो कैलिब्री लाइट लिखा है, ये किसका होता है हमारे पास में? Power Point का होता है। किसका होता है भाई? Power Point का। अगर आप Power Point भी यदि ओपन करते हैं तो आप देख पाएंगे कि आपको Power Point में बाय डिफॉल्ट यहाँ पर जैसे ही आप फॉन्ट फेस देखेंगे ब्लैक प्रेजेंटेशन में, तो आपको जो है कैलिब्री लाइट, ये हेडिंग्स नजर आ गया ना भाई, देखो कैलिब्री लाइट नजर आ गया ना, बिल्कुल यही वाला हमारे पास फॉन्ट फेस होगा। अगर आप EXCEL ओपन करते हैं तो आपको EXCEL के अंदर ओनली केवल कैलिब्री ही नजर आएगा। आप देखेंगे तो आपको केवल कैलिब्री क्या आ रहा है, नजर आ रहा है भाई, केवल कैलिब्री ही नजर आएगा। देखो यहाँ पर आपको कैलिब्री नजर आएगा, ठीक है। तो ये हमारे पास में तीनों का अलग-अलग टाइप का फॉन्ट फेस है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक देखो एक लिस्ट खुल जाएगी जिसमें बहुत प्रकार के फॉन्ट फेस आपको नजर आते हैं। तो अपना यहाँ फॉन्ट को लिखने का तरीका ही ये बताता है कि हमारे पास में इसका क्या आंसर, भाई कैसा हमारा फॉन्ट रहेगा। तो दुनिया भर के हमारे पास क्या होते हैं यहाँ पर फॉन्ट फेस होते हैं। समझ में आई मेरी बात? उम्मीद करता हूं आप भली भांति समझ गए होंगे। अब चलो इतनी बात तो हमारे पास किसकी हो गई यहाँ पर, फॉन्ट फेस की हो गई। अगर हम बात करें यहाँ पर कि हमारे पास में अगर हम बात करें कि हमारे पास में, अरे यार मुझे फाइल जो है इंपोर्ट करनी है फाइल से, और डेस्कटॉप पर ही मुझे चाहिए, और यहाँ हम लोग पढ़ रहे हैं फॉन्ट। ये फॉन्ट हमने ओपन कर लिया, मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ एक बार इसको। देखो भाई, ये आपने अभी अभी पढ़ा था, यहाँ पर आप पढ़ रहे थे मेरे पास में ये वाला ही, तो कैलिब्री बॉडी हुआ। ये जो आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पर लिखा हुआ है ग्यारह, कितना लिखा हुआ है? जहाँ मैंने सर्किल बनाया है वहाँ लिखा हुआ है ग्यारह। इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं फॉन्ट साइज। क्या बोलते हैं प्यारे बच्चों इसको? फॉन्ट साइज कहा जाता है इसको। अब फॉन्ट साइज की बात हमसे एग्जामिनर करता है, तो फॉन्ट साइज क्या है? तो हमारे पास में जो फॉन्ट है, क्या जितना भी हम फॉन्ट लिख रहे हैं क्या उसका आकार छोटा बड़ा नहीं किया जा सकता? बिल्कुल किया जा सकता है। तो यहाँ पर फॉन्ट के आकार को बढ़ाना घटाना हमारे पास किसमें शामिल होता है? फॉन्ट साइज में। मतलब फॉन्ट का आकार कितना ले रखा है, मतलब उसका नंबर साइज क्या ले रखा है, वही हमारे पास इसको बताएगा। फॉर एग्जाम्पल अपन ऐसा करते हैं, पहले अपन थोड़ी थ्योरी लिख लेते हैं। तो हमने कहा भैया यहाँ पर फॉन्ट साइज की बात चल रही है, तो फॉन्ट साइज की बात करते हैं। ये लो फॉन्ट साइज। तो देखो भैया यहाँ लिखते हैं फॉन्ट का आकार, फॉन्ट का आकार। अब मैं इतना बड़ा टेक्स्ट लिख रहा हूं, अगर मैं अपने इस टेक्स्ट के आकार को बढ़ा देता हूं तो अर्थात इसका मीनिंग क्या हुआ, साइज बढ़ गई किसकी भाई, फॉन्ट की साइज क्या हो गई, इंक्रीज हो गई। ठीक है, अगर हमने कहा हमारे पास में फॉन्ट की जो साइज है, फॉन्ट की जो साइज की शॉर्टकट की भी एक बार जान लेते हैं अपन, इसकी शॉर्टकट की क्या होती है, तो शॉर्टकट की होती है control plus shift plus P. Control plus shift plus P हमारे पास में क्या होती है, इसकी साइज होती है। तो प्यारे बच्चों चलिए अपन थोड़ी सी बातें और भी करेंगे, अपन पहले पढ़ लेते हैं, फिर इसका अपन प्रैक्टिकल देख लेंगे कि इसका ये कैसे काम कर रहा है ना भाई, प्रैक्टिकल भी जान लेंगे। देखो भाई आपको सारी फैसिलिटी यहाँ मिल रही है, तो पढ़ने में भी ना चूके। मेरी प्रत्येक वीडियो लेक्चर अगर आपको यहाँ पर चाहिए और पहले आप पढ़ चुके हैं, जैसे आपने किसी बच्चे ने यदि जूनियर अकाउंटेंट एग्जाम दिया हो तो Quality Education पर मेरा जो ऐप उसने कोर्स परचेज किया होगा उसको पूरा का पूरा डेटा वहाँ से मिला होगा उसके एग्जाम में, उसको काफी हेल्पफुल रहा होगा। ठीक है, क्योंकि पूरा का पूरा डेटा यहीं से मिला है, सारा कुछ मैंने इसी तरह से बोर्ड पर प्रैक्टिकल कराया था।
और उम्मीद कर रहा हूं कि अब पढ़ा रहा हूं वो भी आपको क्या रहा होगा, समझ में आ रहा होगा। बहुत सारे बच्चों को पता ही नहीं था कि क्लासें यहाँ चल रही हैं। और सबसे बड़ी बात, अब तो मौका भी है। किस चीज़ का मौका है भाई? डिस्काउंट भी आपको अवेलेबल है। डिस्काउंट के लिए क्या करना है, ए एस टेन कोड आपको अप्लाई करना है। ये बात ध्यान रखना ना भूल। अब बात करते हैं यहाँ पर शिफ्ट प्लस पी। अब यार देखना, हमने कहा Word की बाय डिफॉल्ट साइज, तो मैं एक बात ध्यान देना, Word वे मैं साथ में लिख रहा हूं यहां पर EXCEL की थोड़ी साइज यहां जो इसकी छोटी करते हैं अपन, ठीक है, दोबारा लिखते हैं इसको। मैं लिखता हूं यहां पर Word वे EXCEL की by default font size, by default font size, Word व EXCEL की बाय डिफॉल्ट फॉन्ट साइज कितनी होती है, 11 पीटी। और पीटी का मतलब होता है पॉइंट। Word व EXCEL की बाय डिफॉल्ट फॉन्ट साइज कितनी होती है, 11 पीटी होती है। पीटी से मतलब होता है पॉइंट। अगर बात करें यहां पर फॉन्ट साइज में लिस्ट कहां से कहां तक दिखाई देती है, तो मैं ध्यान देना, मैं लिखता हूं एक बार, Power Point में थोड़ा अलग होता है तो उसकी बात थोड़ी अलग करेंगे। मैं लिखता हूं Word व EXCEL में, Word व EXCEL में font size list, font size list आठ से बहत्तर, आठ से बहत्तर पीटी तक दिखाई देती है, तक दिखाई देती है, आठ से बहत्तर तक दिखाई देती है। चलिए मैं आपको एक बार दोनों की दोनों दिखा देता हूं, उसके बाद अपन और बातें कर लेंगे, ठीक है। तो यहां हम देखते हैं, जैसे ही हमने खोला Word को, तो पहले Word को खोला, मैं ऐसा करता हूं यहां पर जो है एक नाम लिख लेता हूं मेरा भाई, ठीक है, बढ़िया सा मैं अपना नाम लिख लेता हूं यार। नाम क्या, अपना जो आप कोड अप्लाई करोगे मैं वही लिख देता हूं भाई, ए एस टेन। क्या लिखा है मैंने, ए एस टेन। इसको मैंने क्या कर लिया, सेलेक्ट कर लिया, ए एस टेन, अरे भाई control plus A, A S ten. अब ग्लास यहां ही क्या हो गया, सेलेक्ट हो गया। अब मैं इसकी साइज बढ़ाता हूं, देखो देखो आठ मैंने इसकी मिनिमम कर दी, अगर आठ से ज्यादा बढ़ाता हूं तो ध्यान देना मैं इसे बड़ा कर देता हूं अट्ठाईस, और भी बड़ा हो गया। इसकी साइज कर देते हैं अब कितनी और, अड़तालीस, तो ये कोड और भी बड़ा हो गया। अगर इसकी साइज को और बढ़ा दिया जाए तो देखो लास्ट कितना आ रहा है, सेवेंटी टू, तो ये कोड इतना बड़ा हो जाएगा। अर्थात ये जो फॉन्ट लिखा गया है अभी आपको ए एस टेन जो नजर आ रहा है, ये कोड भी ये डिस्काउंट मिल जाएगा आपको। तो इसकी कितना दिखाई दे रहा है आपको यहाँ पर, ये बहत्तर पॉइंट पर।
क्या मैं इससे ज़्यादा इसे इंक्रीज कर सकता हूँ? हाँ, वो एक अलग बात है कि इसे हम कितना इंक्रीज कर सकते हैं। अभी तो मैं इसको और भी इंक्रीज कर सकता हूँ, करने को तो इसे इंक्रीज किया जा सकता है और कितना तक किया जा सकता है मैं आपको ये भी बताऊंगा। लेकिन पहली बात ये थी कि आपको ये इतना ही दिखाई देने वाला है। इसी प्रकार से अगर आप EXCEL में भी देखते हो और यहाँ अपन कुछ लिख लेते हैं, चलिए इधर अपन लिख देते हैं यहाँ पर, तो यहाँ हमने लिखा ए एस और वापस से वही लिखा हमने टेन, ठीक है। हमने क्या किया, इसको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं। ये लीजिए, हमने इसको सेलेक्ट कर लिया, पूरी की पूरी रॉ को ही सेलेक्ट कर लिया। अब इसकी अपन साइज बढ़ाते हैं, ध्यान देना, देखो एट किया छोटा हो गया, अगर इसी साइज को मैंने कितना कर दिया सोलह, इतना बड़ा हो गया। अगर ट्वेंटी कर दिया और बड़ा हो गया। अगर इसकी साइज को ले जाकर के मैंने फोर्टी एट कर दिया तो इतनी बड़ी रॉ हो गई। अगर इसी साइज को मैंने कितना कर दिया सेवेंटी टू, तो ये इतनी बड़ी हो जाती है। तो आपको ए एस टेन नजर आ रहा है और ये कहाँ नजर आ रहा है आपको EXCEL में नजर आ रहा है भाई, ठीक है। तो EXCEL में और Word में आपने क्या देखा, देखो बाय डिफॉल्ट तो आपको जो दिखाई दे रहा था, मतलब बाय डिफॉल्ट का मतलब क्या समझ आया कि कंपनी द्वारा जो अपने को मिला है, माइक्रोसॉफ्ट द्वारा जो मिला है वो अपने को मिलता है ग्यारह। लेकिन जैसे ही हमने यहां पर अगर हम चाहें तो इसे इंक्रीज कर सकते हैं, मतलब बढ़ा सकते हैं, डिक्रीज कर सकते हैं, अर्थात इसे घटाया जा सकता है, ये संभव है। उम्मीद करता हूं बात समझ आई। Power Point की भी बात हमने बाकी रखी है क्योंकि उसे भी अपन समझेंगे थोड़े से अलग तरह से। चलिए थोड़ी चर्चाएं करते हैं, वापस से अपन आते हैं अपने उस टॉपिक पर। तो हम फॉन्ट साइज की यहाँ पर बात कर रहे हैं, तो हमने शॉर्टकट की देखी कंट्रोल शिफ्ट प्लस पी। तो क्या कंट्रोल शिफ्ट प्लस पी यदि अगर इस पर अप्लाई की जाए तो क्या वाकई में यह काम करेगा? बिल्कुल करेगा। आप देखना, मैं यहाँ पर प्रेस करता हूं कंट्रोल शिफ्ट प्लस पी, तो हमारे सामने यहाँ पर कंट्रोल शिफ्ट प्लस पी, तो फॉन्ट साइज यहाँ पर हमारे सामने खुल जाएगी। देखते हैं एक बार, अरे सॉरी, कंट्रोल शिफ्ट प्लस, अब खुलेगा वो, कंट्रोल शिफ्ट प्लस, यहाँ हमारे सामने फॉन्ट साइज इसकी निकल के आ जाएगी भाई, ठीक है। चलिए इतनी बात आपके सामने क्लियर हो गई। अब बात करते हैं यहाँ पर साथ में कि कितना इसे बढ़ा सकते हैं और कितना इसे मिनिमम, मतलब कितना इसे मिनिमम किया जा सकता है इस फॉन्ट साइज को और मैक्सिमम कितना बढ़ाया जा सकता है। तो अपन थोड़ी बातें लिखते हैं यहाँ पर नेक्स्ट पेज में। हमने कहा ध्यान देना, एमएस Word में, एमएस Word में फॉन्ट साइज को, ये क्वेश्चन बेटा पहले भी सीईटी में आया हुआ है, ध्यान रखना, पहले भी पूछा है और पहले भी कई जगह और भी पूछा गया है, ये प्रश्न कई बार पूछा जा चुका है। एमएस जो पहले पढ़ाया वो भी और अब भी पढ़ा रहा हूं वो भी। एमएस Word में फॉन्ट साइज को एक से 1638 पीटी तक 1638 पीटी तक बढ़ाया जा सकता है। अर्थात यहाँ हमने एक बात जानी कि हमारे पास में अगर ये मैक्सिमम फॉन्ट साइज हो सकता है तो एम एस Word का कितना हो सकता है, एक से लेकर के 1638 पीटी तक हो सकता है। अगर यही बात हमारे पास की जाए कहाँ पर, अगर EXCEL में यही बात की जाए तो ध्यान देना, मैं लिखता हूं यहाँ पर एम एस EXCEL में, एम एस EXCEL में फॉन्ट साइज को, फॉन्ट साइज को एक से चार सौ नौ, फोर जीरो नाइन पीटी तक, पीटी तक, एक से लेकर 409 पीटी तक बढ़ाया, बढ़ाया जा सकता है। एक से लेकर के 409 पीटी तक इसको बढ़ाया जा सकता है। किसको, जो हमारे पास में यहाँ पर एम एस EXCEL में फॉन्ट साइज है। अब चर्चाएं करते हैं Power Point की, लेकिन Power Point की मैं आपको बातें बता देता हूं, तब मैं उसकी बातें यहां आपको प्रैक्टिकल पे दिखाऊंगा। ध्यान देना, देखो Power Point में क्या होता है, मैंने आपको पहले भी पढ़ाया है प्रीवियस लेक्चर में कि Power Point में जो वर्क एरिया होता है वो क्या होता है, हमारे पास में वर्क एरिया होता है स्लाइड। क्या होता है प्यारे बच्चों, स्लाइड हमारे पास वर्क एरिया होता है Power Point में। अब स्लाइड जो है वहां पर दो हमारे पास चीजें देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो Power Point में याद रखना, तो हमारे पास में Power Point में फॉन्ट साइज, अब Power Point में फॉन्ट, तो हमारे पास क्या है यहाँ पर स्लाइड है। जैसे मैंने कहा आपको इस तरह से क्या मिलेगी, एक स्लाइड मिलेगी। अब इस स्लाइड में एक बॉक्स ऐसे बना होगा और इस स्लाइड के अंदर एक बॉक्स ऐसे बना होगा। जो ये वाला बॉक्स बना है इसे हम कहते हैं टाइटल और इसे बोलते हैं सब टाइटल, इसे बोलते हैं सब टाइटल। तो ये हमारे पास क्या एक स्लाइड है भाई। तो यहां पर हमारे पास एग्जामिनर हमसे टाइटल की और सब टाइटल की बाय डिफॉल्ट फॉन्ट साइज पूछता है, ठीक है। तो हम कहेंगे यहां पर टाइटल की बाय डिफॉल्ट फॉन्ट साइज, अगर बात करें टाइटल की बाय डिफॉल्ट फॉन्ट साइज, चलो आगे लिख देते हैं इधर, इसको ऐसा करते हैं यहां से हटा देते हैं।
पहले प्रैक्टिकल दिखा देता हूँ, भले ये लीजिए। अपन चलते हैं Power Point में। जैसे देखो ये क्या आ गया, क्लिक एड टू, यहाँ पर टैब, ये टाइटल के लिए आ रहा है और ये किसके लिए आ रहा है, सब टाइटल के लिए। तो यहाँ जैसे देखोगे 60 और यहाँ क्लिक कर दोगे तो 24 हो जाती है। तो मैं लिखता हूँ यहाँ पर Power Point में, Power Point में टाइटल की by default, by default font size, power point में टाइटल की बाय डिफॉल्ट फॉन्ट साइज कितनी होती है भाई, 60 पीटी होती है भाई। जबकि, जबकि सब टाइटल की, सब टाइटल की फॉन्ट साइज, सब टाइटल की फॉन्ट साइज कितनी होती है भाई, 24 पीटी होती है। कितनी होती है भाई, 24 पीटी होती है। एक विशेष नोट मैं आपको बताना चाहूंगा, ध्यान देना। कई बार आपने किताबों में पढ़ा होगा या ध्यान से सुनना कि जो Power Point का 2010 वाला वर्जन था, Power Point का 2010 वाला जो वर्जन था वहां ये चीज अलग थी, ठीक है। तो मैं लिखता हूं Power Point 2010 में, Power Point 2010 में टाइटल की, टाइटल की बाय डिफॉल्ट साइज, टाइटल की बाय डिफॉल्ट साइज, टाइटल की बाय डिफॉल्ट साइज कितनी थी भैया, 44 पीटी, 44 पीटी थी भाई, ठीक है। अगर हम बात करें यहीं पर, अगर ये हम बात करें किसकी, यहाँ पर सब टाइटल की, सब टाइटल की, तो ये हमारे पास कितनी थी भैया, 32 पीटी थी। तो ये हमारे पास में पहले थी, ठीक है। अगर बात करें कि इसकी साइज को कितना बढ़ा सकते हैं, तो ध्यान देना Power Point की, Power Point की, Power Point में सॉरी चलता हूं, Power Point में फॉन्ट साइज को, फॉन्ट साइज को एक से 3600 या फिर 4000, 4000 पीटी तक बढ़ाया। भाई जैसा आपको ऑप्शन मिल जाएगा उसी हिसाब से उत्तर कर देना भैया, दोनों मिल जाए तो 4000 कर देना, बढ़ाया जा सकता है। अरे बच्चों ये जो मैं आपको बता रहा हूं ना, ये मैंने पूरा डेप्थ इसका निचोड़ आपके सामने रखा है। एग्जामिनर हमसे सवाल कुछ इसी प्रकार से यहाँ पर पूछता है, ये बात ध्यान रखना। प्रत्येक चीज को आप जितना डीपली पढ़ोगे ना उतना ही बेहतर जान पाओगे, ये बात तो याद रखना। और यदि आपने उसके कॉन्सेप्ट को नहीं पकड़ा, उसकी चीजों को नहीं पकड़ा, तो आप उसकी डेप्थ तक नहीं पहुंच पाओगे, ये बात भी आप ध्यान में रखना। इसलिए आपका फर्ज बनता है कि आप प्रत्येक चीज को बिल्कुल गहराई और उसकी डेप्थ और कॉन्सेप्ट पकड़ते हुए पढ़ें। और Quality Education आपके लिए ये सारी चीजें तैयार रखता है, आपको मिलती है यहाँ पर ये सारी बातें। तो आपका पढ़ना है प्यारे बच्चों, सिलेक्शन आपका है, चीजें आपकी हैं। और देखो एग्जाम सीईटी नजदीक है, आजकल कंप्यूटर प्रत्येक एग्जाम में आ रहा है और ये टॉपिक जो है ना प्रत्येक एग्जाम में देखने को मिलेगा। आप यदि कंप्यूटर बेस्ड कुछ एग्जाम दोगे ना तो आपको ये टॉपिक जरूर पढ़ना ही पड़ेगा, क्योंकि एमएस Word और EXCEL के बिना और Power Point के बिना आज लगता है कि कंप्यूटर भाई हमारे लिए सबसे मेन सॉफ्टवेयर है। वर्जन चाहे हम कोई भी, सॉरी office हम ऑपरेटिंग सिस्टम चाहे कोई भी यूज करें, ओएस चाहे कोई भी यूज करें, लेकिन office के बिना काम नहीं चलता है, office का बहुत जरूरी है। तो मैंने आपको यहाँ पर जो है देखो बातें समझाई किसकी, अपने पास Power Point की बातें मैंने आपको समझाई। अगर हम यहाँ पर क्लिक करते हैं तो 60 है, यहाँ पर करते हैं तो इतना है, अगर आप Word में देखोगे तो इतना है। अब हम क्या कर सकते हैं, इसकी साइज को बढ़ा सकते हैं, घटा सकते हैं, हाँ ये काम भी किया जा सकता है। इतनी बात क्लियर है, उम्मीद करता हूं दो बातें समझ में आई। अब मैं लिखता हूं, ध्यान देना। कई बार क्या होता है, आप चाहते हो कि मैं तो केवल एक ही पॉइंट साइज को बढ़ाना चाहता हूं या एक ही पॉइंट साइज को घटाना चाहता हूं। आपकी सोच क्लियर है कि मुझे केवल अभी काम करते समय इस साइज को केवल एक पॉइंट बढ़ाना है या इस साइज को केवल एक पॉइंट घटाना है, ये बात क्लियर है। तो ध्यान से देखना, मैं लिखता हूं यहां पर फॉन्ट साइज को, फॉन्ट साइज को, फॉन्ट साइज को वन पीटी इंक्रीज करने के लिए, मतलब बढ़ाने के लिए, बढ़ाने के लिए, इंक्रीज करने के लिए, बढ़ाने के लिए, फॉन्ट साइज को वन पीटी इंक्रीज करने या बढ़ाने के लिए आप निम्न शॉर्टकट का इस्तेमाल कर सकते हैं। कंट्रोल प्लस ये वाला कोष्टक, ये बड़ा वाला कोष्टक इधर की तरफ, या आप कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस ये ग्रेटर देन है क्या, बिल्कुल, तो आप इस सिंबल का भी यूज कर सकते हैं। तो ये हमारे पास एक पॉइंट इंक्रीज या बढ़ाने के लिए आप साइज का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं इसकी साइज को घटाना, मैं लिखता हूं यहां पर फॉन्ट साइज को, फॉन्ट साइज को वन पीटी डिक्रीज घटाने के लिए, घटाने के लिए आप किसका यूज करोगे, तो यहां पर आप यूज करोगे, ध्यान देना, कंट्रोल प्लस ये वाला कोष्टक या फिर कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस। अगर आप ये दोनों यहाँ पर कोई भी शॉर्टकट के अप्लाई करते हो तो एक साइज पॉइंट बढ़ जाएगा या फिर घट जाएगा। इस तरह से आप साइजों को बढ़ा सकते हो और घटा सकते हो, कहां पर, अपने इस एम एस Word के अंदर। तो ये बात देखो, जैसे कि मैं आपको दिखा भी देता हूं, अगर हम चलते हैं यहाँ पर तो देखो साइड में हमारे पास ऑप्शन मिलता है साइज को बढ़ाने का, तो हम यहाँ पर जो है इस साइज को बढ़ा सकते हैं भाई। यहाँ तो हमें इतनी दिखाई दे रही है, अगर हम शॉर्टकट अप्लाई करेंगे यहाँ पर तो ये हमें यहाँ पर बताएगा भी नो सेल वर फाउंड भाई। यहाँ पर ये, ये वर्चुअल कीबोर्ड है, एक्चुअली इसमें क्या है वो कीबोर्ड कनेक्ट नहीं कर रखा है मैंने, कीबोर्ड कनेक्ट करूँ तो शॉर्टकट की अप्लाई हो पाएगी, वर्चुअल कीबोर्ड इसको सपोर्ट नहीं दे रहा है। देन ये यहाँ पर जो इसको इंसर्ट करा सकता है, यानी शॉर्टकट की अप्लाई हो जाएगी। दूसरी वाली अप्लाई कर देख लेता हूँ, अगर वो उसको मान ले तो भाई कंट्रोल प्लस शिफ्ट प्लस, देखो यहाँ पर ये, तो ये कॉमा लगाने का काम कर रहा है भाई, ऐसा मत कर देता, अपने को ऐसा कुछ नहीं करना है। चलिए इतनी बातें हो गई। अगली बात करते हैं यहाँ पर नेक्स्ट। प्यारे बच्चों, अगर हमने यहाँ पर देखा अभी अभी अपन फाइल इंपोर्ट करते हैं, यहाँ फॉन्ट की ये हमने फाइल इंपोर्ट की को इंक्रीज करते हैं, तो अभी अभी हमने बात कर ली किस चीज़ की, यहाँ पर देखो हमने बात कर ली फॉन्ट फेस की। ये कैलिब्री बॉडी जो लिखा है ये क्या है हमारे पास में, फॉन्ट फेस।
हमने बात कर ली किसकी, फॉन्ट साइज की, और ये जो सिंबल हैं दोनों के दोनों किसके हैं भाई, फॉन्ट साइज को एक पीटी बढ़ाने के लिए और एक पीटी घटाने के लिए हमारे पास क्या है, ये सिंबल्स हैं यहाँ पर। ठीक बात है कि नहीं है। अब हमारे पास में जो यहाँ और भी चीज़ें बच जाती हैं, जैसे कि ये बी दिखाई दे रहा है, इसका मतलब होता है बोल्ड फॉन्ट स्टाइल। आई का मतलब होता है इटैलिक, इस आई का मतलब क्या होगा, इटैलिक। इस यू से मतलब होगा अंडरलाइन, ठीक है। इसे हम बोलेंगे यहाँ पर स्ट्राइक थ्रू। तो हमारे पास में स्ट्राइक थ्रू, ये हमारे पास सबस्क्रिप्ट, सुपरस्क्रिप्ट, यहाँ हाईलाइट, फॉन्ट का कलर, तो ये सारी बातें जो करेंगे, लेकिन ये करेंगे हम कब, आज नहीं, नेक्स्ट लेक्चर में। अब बातें होंगी आपसे नेक्स्ट लेक्चर में, लेकिन उससे पहले वापस से वही जरूरी सूचना, यदि आप Quality Education से कोई भी कोर्स परचेज करते हैं और चाहते हैं कुछ आपको डिस्काउंट मिले, तो आप यहाँ पर A S ten code apply करना ना भूलें। जैसे ही आप ए एस टेन कोड लगाओगे, सीधा यहाँ पर, यहाँ सीधा आपको दस परसेंट डिस्काउंट हो जाएगा A S ten code apply करते ही। तो लगाना ना भूलें। और हम आज के लिए करते हैं इतनी ही बातें, बाकी बातें करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तो तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत, थैंक यू।